नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेश कुमार ई सफलता ऑनलाइन कोचिंग पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आइए आज हम प्रैक्टिस सेट एक शुरू करते हैं और ये जो पहला प्रैक्टिस सेट है ये आपका प्रैक्टिस सेट Sanskrit का है। ये जो Sanskrit विषय है वो TGT PGT में काम आएगा और UP TET CTET के लिए भी काम आएगा। तो आइए आज हम शुरू करते हैं एक नया सेट। आज का पहला प्रैक्टिस सेट ये Sanskrit का है। आज के प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर। पहला प्रश्न है हमारे पास, प्रत्याहार विधायक सूत्र है। आपको बताना है कि ए का सही है कि दो नंबर सही है कि तीन नंबर सही है कि चार नंबर सही है। आपको अपनी नोटबुक में इनके आंसर लिखना है और बाद में कमेंट बॉक्स में आप लोगों को बताना है कि मेरे कितने नंबर सही हुए। इस प्रैक्टिस सेट में तीस प्रश्न होंगे और लगभग मैं बीस प्रैक्टिस सेट आप लोगों को कराऊंगा, जिससे कि आपकी तैयारी Sanskrit की अच्छी हो जाएगी। बताइए पहले का आंसर क्या है। तो पहले का जो आंसर है वो तीसरा है, आदिरंत्य संहिता। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, सभी वर्ण किस प्रत्याहार में आते हैं? एक, अल में, हल में, रल में या झल में? बताइए। दो, तो दो का जो सही है आंसर वो पहला है अल। अल में सभी प्रत्याहार आते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन, व्याकरण शास्त्र में प्रत्याहार सूत्रों की संख्या है ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह। बताइए। तीन, तीन का जो उत्तर है वो है आपका चार, चौदह सूत्र है यानी प्रत्याहार सूत्र है। प्रश्न चार, त्रिमुनि व्याकरणम में कौन नहीं है? यानी जो व्याकरण के तीन ऋषि माने जाते हैं, मुनि माने जाते हैं, उनमें से कौन नहीं है? इसमें दिया है शाक्ल, पाणिनि, कात्यायन और पतंजलि। बताइए इनमें कौन नहीं है पूछा गया है। चार, चार का पहला सही है शाक्ल नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न पांच, शुद्ध पाश्य का सही, सही जो है संधि विच्छेद होगा। शुद्धि प्लस उपास्य, सुधि प्लस उपास्य, सुधि प्लस उपास्य या शुद्धियु प्लस पाश्य। बताइए। पांच, पांच का तीसरा ऑप्शन सही है।
प्रश्न छह, बाणभट्ट कृत हर्षचरित है कथा, आख्यायिका, उपन्यासिका या चंपू? बताइए कैसा ग्रंथ है। प्रश्न छह, छह का दूसरा सही है आख्यायिका। आइए प्रश्न देखते हैं सात, सात नंबर प्रश्न, अधि सिंह स्था शाकम सूत्र का उदाहरण है आसने शेते, आसनम अधितिष्ठति, तीसरा है आसने आस्ते और चौथे में दिया है आसने अध्यायस्ते। बताइए सात, सात का दूसरा सही है। प्रश्न आठ, कृते अव्यय के साथ विभक्ति प्रयुक्त होती है चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। आठ, आठ का तीसरा सही है षष्ठी। प्रश्न नौ देखेंगे। प्रश्न नंबर नौ, त्वम अहम तौ चा डैश डैश में आपको बताना है क्या होगा। पठता होगा, पठसी होगा, पठामी होगा, पठामः होगा। नौ, नौ का चार सही है पठामः। प्रश्न दस, अनुचितः शब्द में समास है द्विगु, कर्मधारय, बहुव्रीहि, न तत्पुरुष। दस, दस का चार सही है आपका न तत्पुरुष। नेक्स्ट अगला है ग्यारह नंबर का प्रश्न। ग्यारह, शीतोष्णम शब्द में समास है अव्ययीभाव, तत्पुरुष, द्वंद्व या बहुव्रीहि। ग्यारह, ग्यारह का तीन सही है द्वंद्व। बारह, ब्राह्मण शब्द का सप्तमी एक वचन में रूप होगा ब्राह्मणी, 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 ब्राह्मणी। बताइए। बारह, बारह का तीन सही है ब्राह्मणी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर तेरह आपकी स्क्रीन पर ये रहा प्रश्न नंबर तेरह। यूनः पद नहीं बनता है द्वितीय बहुवचन में, चतुर्थी एक वचन में, पंचमी एक वचन में, षष्ठी एक वचन में। तेरह, तेरह का दूसरा सही है चतुर्थी एक वचन में नहीं बनता। प्रश्न चौदह, अर्थो ही कन्या परकीय एवं किसका कथन है? गौतमी का, शारंगदेव का, कण्व का या दुष्यंत का? बताइए। चौदह, चौदह का आपका तीसरा सही है, कर्ण का। पंद्रह, प्रश्न नंबर पंद्रह है, कर्मवाच्य और भाववाच्य में कर्ता में कौन सी विभक्ति है? प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी। पंद्रह, पंद्रह का तीन सही है, तृतीया विभक्ति होती है। प्रश्न नंबर सोलह, स्वप धातु का लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप है। बताना है कि पहले में है कि दूसरे में है कि तीसरे में है कि चौथे में है, बताइए। सोलह, सोलह का दूसरा सही है आपका। आइए अगला देखते हैं। प्रश्न सत्रह, रुद धातु का लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप है। अब आपको बताना है कि एक का सही है कि दो का सही है कि तीन का सही है कि चार का सही है। सत्रह, तो सत्रह का दो सही है, रुंधी। नेक्स्ट अठारह, प्रश्न नंबर अठारह, ते वस्त्राणि धारयन्ति का कर्मवाच्य रूप होगा। आपको बताना है कौन सा सही होगा। अठारह, अठारह का तीन सही है, तय वस्त्राणि धारयते। नेक्स्ट उन्नीस, प्रश्न नंबर उन्नीस, दुर्जनः दुर्गुणान जहान्ति का कर्मवाच्य रूप होगा। उन्नीस, उन्नीस का जो उत्तर होगा पहला सही है। बीस, वाद कित्वा रूप बनेगा, वद प्लस कृत्वा रूप बनेगा, तो पहला बनेगा कि दूसरा बनेगा कि तीसरा बनेगा कि चौथा बनेगा, बताइए। बीस, बीस का तीन सही है, उदित्वा बनेगा। नेक्स्ट प्रश्न इक्कीस, षोढवा शब्द में प्रकृति प्रत्यय है। आपको बताना है कि पहला सही है कि दूसरा सही है कि तीसरा सही है कि चौथा सही है। इक्कीस, इक्कीस का पहला सही है, सह प्लस कृत्वा। प्रश्न बाईस, विसर्गों का उच्चारण स्थान है कंठ, तालु, मूर्धा, दंत। बाईस, बाईस का पहला सही है कंठ, सभी विसर्ग कंठ से बोले जाते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न तेईस, माँ का उच्चारण स्थान है तालु, ओष्ठ, नासिका, दूसरा और तीसरा दोनों। तेईस, तेईस का चौथा सही है, दूसरा और तीसरा दोनों। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौबीस, स्वर्ण का पर्यायवाची नहीं है, कनक, हेम, कंचन, नग। बताइए। चौबीस, चौबीस का चार सही है, नग नहीं है। आइए प्रश्न पच्चीस देखते हैं। पच्चीस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन में ये रहा। पच्चीस, विधि का विपर्यय होगा। पहले में सही है, यानी निधि होगी कि निषेध होगा कि आदेश होगा कि निर्देश होगा। बताइए। पच्चीस, पच्चीस का दो सही है, निषेध। छब्बीस, मनस शब्द में लिंग है, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग। छब्बीस, छब्बीस का दो सही है, नपुंसकलिंग। प्रश्न सत्ताईस, सत्ताईस, निम्न में से सर्वोत्तम कथन कौन सा है? एक अच्छा अध्यापक है। अब आपको ये चारों कथन पहले पढ़ने हैं, पहले का, दूसरे को और तीसरे को, चौथे को। पढ़ने के बाद आपको आंसर लगाना है कि ये सबसे अच्छा कथन कौन सा है। सत्ताईस, सत्ताईस का जो चौथा ऑप्शन है आपका, वो सबसे अच्छा जो है कथन है। विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है एक अच्छा अध्यापक जो होता है। ये शिक्षण विधि का प्रश्न है। आइए अगला प्रश्न अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर प्रश्न, बालकों में Sanskrit भाषा के स्वाध्याय की आदत के विकास का सर्वोत्तम तरीका क्या है? आपको बताना है। उपयुक्त स्थान होना चाहिए कि छात्रों को पढ़ने को कहना चाहिए, कि छात्रों के बिल्कुल यानी छात्रों से बिल्कुल बात ना करना चाहिए, छात्रों के सामने स्वयं पढ़ना। बताइए। अट्ठाईस, अट्ठाईस का चौथा सही है, छात्रों के सामने स्वयं पढ़ना जो है सबसे अच्छा तरीका माना जाता है विकास के लिए बालकों की शिक्षा। ट्वेंटी नाइन, निम्न में से क्या भाषा शिक्षण का सिद्धांत है? रुचि का सिद्धांत, व्यक्तिक भिन्नता का सिद्धांत, क्रिया का सिद्धांत, ये सभी। बताइए। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का चार सही है, ये सभी। तीस, किसी बालक के लिए भाषा सीखने की आधारभूत इकाई है शब्दोच्चारण कौशल, व्याकरण के नियम, अक्षर ज्ञान, अर्थबोध। बताइए। तीस, तो तीस का तीन सही है, अक्षर ज्ञान। सबसे पहले जब अक्षर ज्ञान होगा तभी कोई स्टूडेंट भाषा सीख सकता है। तो ये तीस प्रश्न थे Sanskrit के।
तो अगर आप इनको प्रैक्टिस करते जाएंगे तो जो TGT PGT में SANSKRIT आती है तो वहाँ आपके प्रश्न गलत नहीं होंगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और जो नए स्टूडेंट हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको TGT, PGT, UP TET, CTET आदि सभी प्रैक्टिस सेट आप लोगों को मिलते रहेंगे। तो अगर आपको इसका पीडीएफ भी चाहिए तो आप ई सफलता टेलीग्राम से जुड़ करके आप इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं विथ आंसर, और इसका सॉल्व भी मिलेगा आप लोगों को। तो आज का वीडियो यहीं तक। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।